Hello and welcome friend, मैं ओम प्रकाश आप सभी का स्वागत करता हूं Om Talk चैनल पे। दोस्तों आज मैं एक कमाल की ट्रिक आपको बताने वाला हूं जिसकी मदद से बिना पीडी मार्किंग किए हुए भी आप एक बेहतरीन फिटिंग कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक ऐसी ट्रिक है जो मैथ के फॉर्मूले से हम इसको सॉल्व करने वाले हैं। हमारे एक बहुत ही अच्छे व्यूअर ने कल मुझे कमेंट किया कि अगर हम पीडी मार्किंग नहीं कर पाते या हमको पीडी मार्किंग का आइडिया नहीं है तो फिर कैसे कैसे हम एक अच्छा फिटिंग दे सकते हैं। तो मैंने सोचा चलिए इस बारे में थोड़ी सी प्रैक्टिस की जाए और देखा जाए कि वाकई में अगर हम मैथ्स का फार्मूला अपनाते हैं तो क्या सच में एक सही पीडी मार्किंग या फिर कह सकते हैं एक सही फिटिंग मार्किंग हम ले पाएंगे। तो इसका जवाब बिल्कुल हाँ है। इसके लिए आप मैथ्स का फार्मूला यूज कर रहे हैं तो चलिए आगे वीडियो में बने रहिए और देखते हैं कि मैथ्स का फार्मूला कैसे यूज करना है और कैसे आप एक बेहतरीन फिटिंग कर पाएंगे। तो बेशक बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Om Talk चैनल। रुकिए रुकिए दोस्तों, आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, आप हमारे चैनल में आते हैं, वीडियो देखते हैं, सब्सक्राइब भी करते हैं, लेकिन आप बेल बटन को प्रेस करना भूल जाते हैं। इसलिए आप सभी से मेरी गुजारिश है बेल बटन को ऑन करके रखें ताकि हमारी सभी लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं मैथ्स का फार्मूला परफेक्ट पीडी मार्किंग के लिए। तो फ्रेंड, आप मेरे हाथ में इस वक्त देख रहे हैं, मैं एक फ्रेम आपके सामने पेश कर रहा हूं और हम इस फ्रेम का एक सही फिटिंग करने वाले हैं। चाहे आप प्रोग्रेसिव फिटिंग करें या फिर बाइफोकल फिटिंग करें, पीडी बहुत जरूरी होती है। और अगर आपको पीडी नहीं आती है तो चलिए मैथ्स का फॉर्मूला सीखते हैं। इस फ्रेम में मैं करके दिखाऊंगा, 40 और 60 का फॉर्मूला यूज करेंगे हम। तो चलिए शुरू करते हैं कि हम कैसे करते हैं। ओके फ्रेंड, तो आप देख सकते हैं मैं एक कैलकुलेटर रखा हूं, एक पेन है मेरे पास और एक है केटी बाइफोकल और एक स्केल और एक फ्रेम जिसके बारे में मैंने जिक्र किया था और एक पेपर। खैर इतनी सारी चीजों की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं थोड़ी और फास्ट करने वाला हूं इस वीडियो में। तो देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, 40 और 60 का फार्मूला आप जानते ही होंगे। तो इस 40 और 60 का फार्मूला एक्चुअल में होता क्या है इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आप यहाँ पे देखेंगे फ्रेम का पूरा साइज डिटेल में लिखा होता है। जैसे कि यहाँ पे लिखा है, ये सामने वाला तो उसका नंबर होगा और उसके साइड में आप देखेंगे 54 लिखा हुआ है। आप यहाँ पर भी देख सकते हैं 54 लिखा हुआ है। तो ये 54 है क्या चीज? तो सबसे पहले तो हमें यही जानना है कि 54 होता क्या है। तो उसके लिए मैं स्केल यूज करता हूं और स्केल से आपको दिखाऊंगा कि जब आप इस तरीके से नापेंगे यहां से 0 से लेकर, तो आप जब इसको काउंट करना शुरू करते हैं तो देखिए 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, और यहाँ पर 51, 52, 53, 54, ठीक है, 54। तो 54 फार्मूला ये है, सॉरी 54 इसका साइज हो गया, ये साइज, ठीक है, लेंथ की जो साइज है वो 54 है। अब हमको क्या करना है, यहां से हमको इसका 40% निकालना है। तो 40% हम कैसे निकालेंगे, तो इसकी लेंथ हमको पता चल गई 54 है। अब 54 होने के बाद फ्रेम को हम उल्टा रख लेते हैं और उल्टा रखने के बाद फिर से एक बार आप जीरो से काउंट कर लीजिए, तो आपको देखिए 54 यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब हमको 60% इसका निकालना है, जो हमने कैलकुलेटर की मदद से निकाला है, इसका mm 32.4 आ रहा है। तो अब आपको करना क्या है, फिर से काउंट करना है। तो 5, 10, 15, 20, 25 और 30, 30 के बाद 31, 32, तो ये 32.4 यहाँ पे हम इसको मार्क लगा देते हैं। तो मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, ये देखिए यहाँ पे हमारा आ रहा है 32.4 का मार्किंग, ठीक है। तो ये हो गया आपका डिस्टेंस पीडी। उसके लिए अब आपको क्या करना है, अब इसकी जो हाइट है, ये जो हाइट है उसमें भी हमको 60/40 का फार्मूला यूज करना है। तो उसके लिए अब हम क्या करेंगे, इसकी जो जहां पे हमारा मार्किंग लगा है स्केल को वहीं पे रखना है और इस तरीके से आपको फिर से एक बार काउंट करना है कि इसकी टोटल हाइट क्या है। तो आप फिर से देखते हैं, इसमें थोड़ा सा अच्छे से रखना है आपको ताकि आपका जो कैलकुलेशन हो गलत नहीं आना चाहिए। तो देखिए 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 और 35, 36, 36, 36 आ रहा है। अब 36 का हम 60% निकालेंगे तो देखिए 36 गुना कर देते हैं 60 से और भागित कर देते हैं 100 से, तो आता है 21.6, 21.6। अब आपको स्केल यहीं पे रखे रहना है, बिल्कुल निशान पे ही। और अब आपको क्या करना है, फिर से फ्रेम को उल्टा रख लेना है या चाहे तो सीधा भी रख सकते हैं। तो फिर से हम काउंट करेंगे 5, 10, 15, 20 और 21 जाना है, तो ये 20 यहाँ तक और ये हो गया 21.6। तो इसका हम सही तरीके से मार्किंग कर देते हैं। तो ये हो गया हमारा 60% का एरिया, ये हो गया 60% का एरिया और ये हो गया 40% का एरिया। तो ये जो फार्मूला है आपका पीडी के लिए बहुत ही जबरदस्त है। अब आपको फिटिंग कैसे करनी वो हम आपको बताते हैं। तो हमने आपके सामने रखा है एक लेंस, ये एक बाइफोकल ग्लास का लेंस है दोस्तों। जरा ध्यान से देखेंगे तो आपको यहाँ पे इसका चांद नजर आएगा नीचे का। तो ये एरिया को मैं थोड़ा मार्क कर देता हूं ताकि आपको देखने में आसानी हो। तो ये है इसका चांद।
ठीक है, अब आपको देखने में आसानी होगी। अब आपको करना क्या है, ये जो फिटिंग मार्किंग जो हमने अपने फ्रेम पे किया हुआ है, अब आपको रखना क्या है, ये जो मार्क आपने किया है ये हमारे चांद का टॉप एरिया में आना चाहिए। ठीक है, यानी कि इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से आप टॉप एरिया में रखेंगे तो आपके नीचे का एरिया जो हो जाएगा 40% मिल जाता है और ऊपर का जो एरिया है वो 60% मिल जाता है। तो इसके अनुसार आप जो है जो भी अपना एक्सिस लगा लेना और उसके बाद जो है इस तरीके से आपको मार्किंग करना है। जब आप ऐसा मार्किंग करेंगे और जब आप फिटिंग करेंगे तो 100% आपकी जो फिटिंग है या मार्किंग है वो एकदम एक्यूरेट सही आएगी और आपके कस्टमर को किसी भी टाइप की प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। दोस्तों एक कमाल का ट्रिक है 60/40 ट्रिक। दोस्तों अब कई लोगों का सवाल होता है कि सर फ्रेम तो बड़ा भी होता है, छोटा भी होता है, और गोल भी होता है, बहुत टाइप के अलग अलग टाइप के फ्रेम आते हैं, तो उसका हम मार्किंग कैसे कर पाएंगे? तो सवाल तो आपका बिल्कुल सही है, लेकिन दोस्तों मैं कहना चाहूंगा कि मैथ्स जो होता है वो किसी भी एरिया का बहुत अच्छे से अनुपात निकाल पाता है। तो आप कोई भी साइज का फ्रेम हो, परसेंट में तो उतना ही निकलने वाला है जितना 60% में होगा या 40% में होगा। तो आप अगर घर में हो, सॉरी अगर आप दुकान पे हैं या आपके पास कोई चश्मा है तो अभी ट्राई कीजिए और निकालिए 60 और 40% का फार्मूला यूज कीजिए अपने जबरदस्त फिटिंग के लिए। इसी के साथ मैं लेता हूं विदाई, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। बने रहिए Om Talk चैनल के साथ और आप सभी का प्यार हमारे साथ बांटते रहिए।